चलिए फटाफट क्वेश्चन करिए। कह रहा twenty five into sixty four into six zero into six two five के गुणनफल के दाहिनी ओर कितने शून्य होंगे? कंप्लीटली इनका मल्टीपल करोगे तो लास्ट में कितने ज़ीरो आएँगे ये आपको बताना है। बहुत सिंपल है। आइए मैं बताता हूँ। देखो मेरे भाई, सबसे पहले इनके फैक्टर कर लीजिए आप। देखिए इसको पाँच गुणे पाँच करेंगे ना तो आपको पता है इसको जब पाँच गुणे पाँच करोगे बेसिक इतना आपको आता है तो पाँच का घात दो आएगा। सही बात है ना? इसको दो गुणे दो करोगे अगर चौसठ को मेरे भाई तो सिक्सटी फोर को हम दो का घात छह लिख सकते हैं। इतना बेसिक गणित आपको आती है कि चौसठ को हम दो का घात छह लिख सकते हैं। इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है ना? इसको हम क्या लिख सकते हैं साठ को? साठ को देखो दो गुणा दो, यानी एक बार दो से भाग करेंगे तीस आएगा। आ, इसे मुझे लग रहा है कि दो का घात दो लिख सकते हैं, दो दूना चार तीन बारह पंचे साठ ना। हम्म ये हो सकता है। आ, देखो कुल मिलाकर के मोटा मोटा अगर हम हिसाब करें, एक बार थोड़ा विस्तार से कर ही देते हैं। देख लो, इसको तो मैंने सीधा सीधा लिख दिया, इसको भी लिख दिया, इसको मैं लिख ले रहा हूँ दो दूना चार तीन बारह पंचे साठ, ठीक है। और 625 को हम पांच की घात के रूप में लिख सकते हैं। कितनी बार? पांच बार होगा क्या? देखो पांच पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस पंचे छह सौ पच्चीस, चार बार होगा ना यार, करके देखो। अरे पच्चीस पच्चीस हम पे छह सौ पच्चीस होता है ना, तो पांच का घात चार होगा, यानी हम इसे फाइव का पावर फोर लिख सकते हैं। अब समझना, ये चार घात, ये एक घात, ये दो घात, और यहां पे देखना इनको सबको वही तो हिसाब करना है ना हमें, पांच और दो की घातें निकालनी है फाइनल में। तो पांच का घात देखो दो एक तीन और चार सात, यानी पांच का घात सात, दो का घात कितना आ जाएगा छह दो आठ, और ये तीन अकेले है, लेकिन हमें इस तीन से कोई मतलब नहीं है, इसको हम लिखें या ना लिखें। जैसे मैं ऑलरेडी आपको पहले बता चुका हूं कि इसमें सिर्फ और सिर्फ दो और पांच से मतलब है, उनकी घातों से मतलब है, बाकी किसी से कोई मतलब नहीं होता है, कोई रहे या जाए। जैसे शादी में आपने देखा है बारात जाती है ना, तो केवल दुल्हा और दुल्हन से मेन मतलब रहता है, हाँ उसके माता पिता से भी रहता है, लेकिन उतना ज्यादा नहीं, बाकी बाराती रहे या रात में भाग जाए कोई मतलब नहीं, समझ रहे हो ना, मुख्य वही होते हैं। तो वैसे क्या है, ये दोनों दुल्हा दुल्हन मान लो इनको बस। इसमें अभी रूल में क्या लिखा, पीछे पलटो, लिखा था कि आ, इनके संग, जो संख्याओं के गुणनफल में हमेशा दो की जो संख्या है वो ज्यादा होगी, पांच की कम होगी, और पांच की घात जितनी होगी उतने ही शून्य होंगे लास्ट में ना। तो इसमें देखो इसकी घात ज्यादा है ना, इसकी कम है, तो जितना इसकी घात है वही आंसर है। आप लिखेंगे गुणनफल के अंत में सात शून्य होंगे, कितने? सात शून्य होंगे। देखिए इनका मल्टीपल नहीं करना पड़ा, कितना आसानी से आ गया ना। तो परीक्षा में कैलकुलेशन तेज होने के लिए आपका बेसिक बहुत बेहतरीन होना चाहिए। जैसे मैंने चौसठ को दो का घात छह लिख दिया तो तुम्हें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। छह सौ।